नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, बहुत से लोगों के द्वारा यह पूछा जाता है कि बिल्ली शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो आज हम इस वीडियो में बिल्ली का अर्थ या मतलब को अच्छी तरह से जानेंगे। हम जानेंगे कि बिल्ली किसे कहते हैं, यानी बिल्ली शब्द के अर्थ या मतलब को पूरी तरह से आपको समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि बिल्ली शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो दोस्तों, बिल्ली शब्द का अर्थ होता है वह पालतू पशु जो कि शेर, चीते आदि प्रजाति का होता है और घरों में वह घरों के आसपास दिखाई देता है, बिल्ली होती है। यह एक मांसाहारी पशु होता है। बिल्ली में सुनने और सूंघने की क्षमता काफी अधिक पाई जाती है। इसके अलावा बिल्ली रात के समय में भी आसानी से देख सकती है। इस तरह से दोस्तों, बिल्ली शब्द के जो अर्थ होते हैं वह कुछ इस तरह से होंगे। शेर, चीते आदि प्रजाति का ही एक पालतू पशु, वह पशु जो कि मांसाहारी भोजन करता है यानी बिलार। शेर, चीते आदि प्रजाति का वह पशु जो कि सुनने और सूंघने की अधिक क्षमता रखता है यानी बिलाड़। प्राचीन मिस्र में पूजा जाने वाला जानवर जो वर्तमान में पालतू बना हुआ है यानी बिलाड़ी का। घरों में पाए जाने वाला पालतू पशु जिसे मिनकी के नाम से जानते हैं यानी बिल्ली। वह पशु जिसे बिलैया के नाम से जानते हैं बिल्ली होती है। इस तरह से दोस्तों बिल्ली शब्द का अर्थ होता है। इसके अलावा दोस्तों बिल्ली शब्द का वाक्य में प्रयोग भी कर लेते हैं जो कुछ इस तरह से होंगे। नंबर वन, कल रात हमारे घर में बिल्ली आई थी तभी आज चूहे मृत दिखाई दे रहे हैं। नंबर टू, लगता है बिल्ली ने सारे चूहों को मार दिया। नंबर थ्री, रामू बिल्ली को दूध पिलाने के लिए मेरे घर आया था। नंबर फोर, आज कंचन एक पालतू बिल्ली अपने घर लेकर आ गई। इस तरह से दोस्तों बिल्ली शब्द का अर्थ होता है और बिल्ली शब्द का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा दें। अंत में कमेंट में बताएं कि आप किस शब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं, हम उस पर एक अच्छा सा और प्यारा सा वीडियो बना देंगे।